हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल study motion में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है 16 जुलाई और 16 जुलाई 2020 को लेकर मैंने कुछ current affairs को रखा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप आज के current affairs के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया गया है, तो वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, प्रत्येक दिन एक क्वेश्चन लास्ट में पूछा जाता है और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो फ्रेंड्स, आते हैं कल के सवाल पर। तो कल का सवाल कहता है कि आयकर विभाग ने कोविड नाइन्टीन के कारण आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक कराने के लिए अवधि कब तक के लिए बढ़ा दी है? तो फ्रेंड्स, 31 मार्च 2021 तक के लिए इसकी अवधि बढ़ा दी गई है। फ्रेंड्स, आयकर विभाग ने कहा है कि जैसी अभी महामारी चल रही है, इस स्थिति को देखते हुए पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक कराने की अवधि 31 मार्च 2021 तक इनको बढ़ा दिया गया है। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के पहले सवाल पर। तो पहला सवाल कहता है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डॉक्टर अनिता भटनागर को कितने वर्ष के लिए नेशनल बुक ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी में नामित किया है? तो फ्रेंड्स, तीन वर्ष के लिए इन्हें नामित किया गया है। फ्रेंड्स, मैं बता दूं, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने प्रदेश की पूर्व अपर मुख्य सचिव डॉक्टर अनिता भटनागर को नेशनल बुक ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी में तीन वर्ष के लिए नामित किया है। डॉक्टर अनिता भटनागर के अतिरिक्त देश के तेरह अन्य लेखक व साहित्यकार बोर्ड में नामित किए गए हैं। डॉक्टर अनिता भटनागर के अब तक 50 से अधिक विविध प्रकार के लेखन प्रकाशित हो चुके हैं। इनके द्वारा मुख्य बच्चों के लिए पर्यावरण व नैतिकता पर केंद्रित कहानियां लिखी गई है, जो इनके प्रशासनिक अनुभव पर आधारित है। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के दूसरे नंबर के सवाल पर। तो दूसरा नंबर का सवाल कहता है, बीसीसीआई ने पिछले हफ्ते राहुल जोहरी का इस्तीफा स्वीकार करने के बाद किसको बीसीसीआई का अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है? तो फ्रेंड्स, वो हैं हेमांग अमीन साहब। फ्रेंड्स, बीसीसीआई पूर्व सीईओ राहुल जोहरी ने पिछले दिनों अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। राहुल जोहरी को 2016 में बीसीसीआई के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया था, जब शशांक मनोहर निकाय के अध्यक्ष थे। हेमांग अमीन फिलहाल इंडियन प्रीमियर लीग के संचालन समिति में शामिल हैं। वे आईपीएल के सीईओ हैं। अमीन चर्चित इंडियन प्रीमियर लीग के मौजूदा चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं और 2017 से ही आईपीएल के ऑपरेशन का काम देख रहे हैं। फ्रेंड्स, आते हैं आज के तीसरे नंबर के सवाल पर। तो तीसरा नंबर का सवाल कहता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बढ़ते कोरोना संकट के कारण 16 जुलाई से 31 जुलाई तक लॉकडाउन लगाने की घोषणा की है? तो वो है बिहार राज्य ने 16 से 31 तारीख तक लॉकडाउन लगाने की घोषणा की है। फ्रेंड्स, नीतीश सरकार ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए फिर लॉकडाउन बढ़ाने का फैसला किया है। बिहार के सभी जिलों में के मुख्यालय, अनुमंडल और ब्लॉक मुख्यालय में 16 से 31 जुलाई तक लॉकडाउन रहेगा। इस दौरान रेलवे और विमान सेवा जारी रहेंगी। वहीं शॉपिंग मॉल, धार्मिक स्थल, सार्वजनिक परिवहन बंद रहेंगे। बिहार में कुल मरीजों का आंकड़ा बता दूं अभी 18,000 के करीब हो चुका है। तो फ्रेंड्स आते हैं आज के चौथे नंबर के सवाल पर। तो चौथा नंबर का सवाल कहता है, गूगल ने हाल ही में जियो प्लेटफॉर्म में कितने हजार करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स तीस हजार करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है जियो ने, गूगल ने। गूगल जियो प्लेटफॉर्म में तीस हजार करोड़ रुपए चार अरब डॉलर निवेश करने जा रही है। ब्लूमबर्ग की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार दोनों कंपनियां के बीच वार्ता अंतिम दौरे में पहुंच गई है। गौरतलब है कि मार्च से लेकर अब तक रिलायंस जियो में फेसबुक सहित दुनिया की बड़ी कंपनियों ने करीब 1.18 लाख करोड़ रुपए निवेश किए हैं। अब गूगल ने भी जियो प्लेटफॉर्म में बड़ा निवेश करने जा रही है। फ्रेंड्स बता दूं, गूगल ने हाल ही में कहा था कि वह भारतीय डिजिटल बाजार में अगले पाँच साल में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए निवेश करेगी। आते हैं आज के पांचवें नंबर के क्वेश्चन पर। तो पांचवा नंबर का क्वेश्चन कहता है, हाल ही में हुए राष्ट्रपति चुनाव में किस देश के मौजूदा राष्ट्रपति आंद्रेज डूडा लगातार दूसरी बार पाँच वर्ष के कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति के तौर पर नियुक्त हुए हैं? फ्रेंड्स मैं बता दूं, पोलैंड के पोलैंड के रूढ़िवादी विचारों वाले दल के आंद्रेज डूडा को चुनाव में कुल 50.21 प्रतिशत मत प्राप्त हुआ है, जबकि उनके निकटतम प्रतिद्वंदी को 48.79 परसेंट मत प्राप्त हुए हैं। गौरतलब है कि पोलैंड मध्य यूरोप में स्थित एक देश है। यह पश्चिम में जर्मनी, दक्षिण में चेक गणराज्य और स्लोवाकिया स्लोवाकिया, पूर्व में बेलारूस और यूक्रेन तथा उत्तर में रूस और बाल्टिक सागर से घिरा हुआ है। पोलैंड की आबादी मैं बता दूं 38.5 मिलियन से अधिक है और दूं तीन लाख बारह हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में ये बसी हुई है। आते हैं आज के छठे नंबर के क्वेश्चन पर। तो छठा नंबर का क्वेश्चन कहता है, हाल ही में किस आईआईटी संस्था ने S H U D H नामक एक अल्ट्रा वायलेट वायलेट सैनिटाइजिंग उत्पाद विकसित किया है? तो वह है आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर के शोध से तैयार मोबाइल की सहायता से चलने वाली डिवाइस शुद्ध S H U D H शुद्ध कमरे को कोरोना वायरस जैसे अनेक कीटाणुओं से मुक्त कर देगी। यूवी अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग उत्पाद होने से इसमें किसी प्रकार के केमिकल का प्रयोग नहीं किया गया है। शुद्ध में 15 वाट की छह यूवी लाइट लगी हुई है, जिन्हें व्यक्तिगत रूप से दूरस्थ स्थान से ही नियंत्रित किया जा सकता है। प्रारंभिक परीक्षणों से यह साबित हुआ है कि अपने पूर्ण ऑपरेशन में यह डिवाइस करीब 15 मिनट में ही 10 इंटू टेन वर्ग फुट के कमरे में कीटाणु रहित कर सकता है। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के सातवें नंबर के क्वेश्चन पर। तो सातवां सवाल कहता है, विश्व युवा कौशल दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, विश्व युवा कौशल दिवस 15 जुलाई को मनाया जाता है। मैं बता दूं, प्रतिवर्ष 15 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। विश्व युवा कौशल दिवस पहली बार 15 जुलाई 2015 को विश्व स्तर पर मनाया गया था। यह जीवन तथा कार्यों में युवा कौशल कौशल के महत्व के एजेंडे के साथ मनाया जाता है। इस दिन को हर साल युवाओं को कौशल विकास करने और उनके फायदे के बारे में जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। फ्रेंड्स, आते हैं आज के आठवें क्वेश्चन पर, आठवें नंबर के क्वेश्चन पर। तो आठवां नंबर का क्वेश्चन कहता है, छत्तीसगढ़ सरकार ने किस योजना के तहत किसानों से दो रुपये प्रति किलोग्राम की दर से गोबर खरीदने को मंजूरी दी है? तो वो है गोधन न्याय योजना। छत्तीसगढ़ सरकार ने गोधन न्याय योजना के तहत गौ पालन किसानों से दो रुपये प्रति किलोग्राम की दर से गोबर खरीदने की मंजूरी दे दी है। इस योजना की शुरुआत राज्य में हरेली पूर्व से होगी। राज्य में अब तक 5300 गौठान स्वीकृत किए जा चुके हैं, जिसमें से ग्रामीण क्षेत्रों में 2408 और शहरी क्षेत्रों में 377 गौठान बन चुके हैं, जहां से यह इस योजना की शुरुआत हुई है। फिर आते हैं आज के नब्बे नंबर के क्वेश्चन पर, सेकंड और लास्ट क्वेश्चन। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने केरल के तिरुवनंतपुरम में किस प्रसिद्ध मंदिर के प्रशासन में त्रावणकोर रियासत के पूर्ववर्ती शाही पूर्ववर्ती शाही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है? तो फ्रेंड्स, श्री पद्मनाभस्वामी मंदिर, वह कौन सा मंदिर है जी? श्री पद्मनाभस्वामी मंदिर। न्यायालय ने इस संबंध में कहा है कि प्रथागत कानून के अनुसार अंतिम शासक की मृत्यु के बाद भी स्वायत्त अधिकार अर्थात मंदिर से संबंधित मामलों के प्रबंधन कराने करने का अधिकार परिवार के शेष सदस्यों के साथ बना रहता है। तो दसवां नंबर के क्वेश्चन पर आते हैं और दसवां नंबर का क्वेश्चन कहता है, जहाज रानी मंत्रालय ने कोलकाता बंदरगाह में हल्दिया गोदी परिसर की पांच जेट्टी में अग्निशमन की सुविधाएं लगाने हेतु कितने रुपए जारी करने को मंजूरी दी है? तो फ्रेंड्स, 107 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। बंदरगाह पर मौजूद अग्निशमन सुविधा एलपीजी और अन्य पेट्रोलियम उत्पादों से निपटने का समर्थन नहीं करती है। यह तेल और उद्योग सुरक्षा निदेशालय के दिशा निर्देश के अनुसार सुरक्षा सावधानी नहीं रखता है, इसलिए बंदरगाह को आधुनिक अग्निशमन सुविधाओं के साथ उन्नत किया जा रहा है। स्थापित अग्निशमन सुविधाओं पेट्रो रासायनिक उत्पादों की आवाजाही से को सुरक्षित बनाए रखेगी। आते हैं फ्रेंड्स आज के सवाल पर, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज का सवाल है कि बीसीसीआई ने हाल ही में अपने किस सीईओ का इस्तीफा मंजूर किया है? तो फ्रेंड्स नंबर ए में है राहुल जोहरी, विनोद राय, सबा करीम, अनिरुद्ध चौधरी। तो फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इसका आंसर क्या होगा और यह वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स इसे भी आप ज़रूर बताएं। Thank you.